हेलो फ्रेंड्स उनीता सर्मा किचन में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज में आपके लिए लेके आएं सूजी के गुलाब जमुन की रेसिपी वो भी बिल्कुल रस से भरे रसी लेकिया आपने कभी खाये नहीं होगे तो इस तरीके से बनाने का एकदम आसान तरीका ल है कोई आपके बैने लेना है या कडाई लेना है जो भी आपके पास शाएं अप लेशते हैं। आपके पास यह ड़ी चीज बहाता है। और उसमें आपको डालना ऐख चमच गी लेना है। ज्यादा माटरा घिंको प infection न डालना इसमें के बिल्कुल पर्फेक्ट आपको यह वीडियो बनेगी फ्रेंट्स की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आपको यह गुलाब जमुन बनेगी लोग पूछेंगे आपने बनाये कैसे हैं यह तो यह हमने ले लिया है एक कप सूजी ले लिया आप देख सकते हैं दो परकार की सूजी आती है एक बिल्कुल मोटी या आपको इसमें डेड़ कप दूद का हैड करना है अब इसको पांस मिनट लिए लो फ्लेम पर से चलाते हुए यह बिल्कुल दूद को कर लेगी तो देखिए इस तरीके से हम ने इसको पका लिए हैं बिल्कुल अच्छी से दूद को सोब कर चुकी है यह अब इसको आपको 5-10 मिट के लिए कि तब तक फूल जाय सूजिए जो तो यह हमारे मिक्स बिल्कुल तयार हो चुका है और प्लीज फ्रेंट्स आप से रिक्वेस्ट एक वीडियो थोड़ा सभी पसंद आये तो लाइक और कमेंट करें चैनल पर नई है तो सब्सक्राइब करें वीडियो पूर इस त्यार हो पनाएक है चासणी पर नेगी कोई भर नहीं प्रफैक्टक को तो तो ब्रकुम और रचा जाती है तो इस त्युत है अच्छी आपको यह तοवंधे लेंगे तो दर देख pensa अब इसे माँआा है अजली तो भर 15-20 केसर के धागे डाल देंगे कि इसका एकदम बहुती अच्छी कुसबू भी आएगी फ्लेवर भी इसका कुछ अलग आएगा जो इसका कलर भी बहुती अच्छा आएगा इससे तो इस तरीके से आपको चासनी को तयार कर लेना है तो देखे चासनी में बिल्कुल चीनी हमा तो देखे चासनी मारी बिल्कुल तयार हो चुके अर्गैसम इसके बंद कर देंगे आप उंगली पे लगा के चेक कर सकते हैं कि बिल्कुल अच्छी से चिप-चिपाट हो रही है कि चासनी में अब हम इसमें तयार कर लेंगे कि तेल गरम होने के लिए रख देंगे तो पहुती फसंदाएंगे इस अब तारीब करते थकेंगे नहीं तो देखे तेल भी एक साइड में गरम हो रहा है तो मिक्स थंडा होने के लिए रख दिए बिल्कुल फूल के और थंडा हो चुका है तो चलिए अब इसको डो को लगा के तयार कर लेंगे बिल्कुल सोप्ट क करना है तो देखे हमने इसमें घी लिए है आधि चमज के करीब आभ इसको इस तरीके से सोंट करना है कि टो ब्ल्कुल भी इसमें धरारBoy क्योंकि गुलाब-जामुन बिल्कुल सौप्ट गोल बनने चाहिए आपको मिक्तिकना फर फैक्यर्ट को देखे क्षे तरीकने की तर तो उसी तरीके से आफ इसके गुलाब जमून की बोल्स तियार करें और इतनी ज्यादा आसान इतनी ज्यादा विए फ्रेंस के बारे में बहुत रचेस्टिल ब्राईा बंने पहनों में डाल के चेक करें तो नहीं है बिल्कुल भी नहीं फट रहे हैं आपको ज्यादा है प्लीप पे आपको प्राइब चाल आपको फ्राइए यहां देना बहुती अच्छा सुनेयरा कलर आएगा इसमें तो यह देखिए इस तरीके से अमने एक बॉल्स यो डाले थे व तो देखे बिल्कुल low to medium flame paste को fry करना है आप इसको देखने से भी आपको अंदाजा लगा सकेंगे कि कितनी ज्यादा जबर्स दस्त गुलाब जमून बने कभी आपको जब भी अगर आप गुलाब जमून बनाएं तो आपको पैन में ही fry करना है क्योंकि कड़ाई में गुलाब जमून बन्तिर बिल्कुल एकजसा इसका कलर आता है कि Panни के अब इत पैसान सकते हैं कि गुलाब जमून में चांसनी अब चांसानी बिल्कुल अच्छी काई जायी तो इस को थोड़ी देर के लिग तो यह बिल्कुल चांसनी के अंदर डूब चुकी है यह इतनी परफेक्ट चासनी को पी चुका है यह चोटा सा जो मिनी गुलाब जमुन हमने तयार किया था जो तो इस तरीके से हमारा फश्ट भैस तयार हो चुका है इसको चासनी में डाल देंगे इस सबी को बिल्कुल हल्की गरम चासनी में आपको जालना है तो यह देखिया आप इसका कलर कितना प्यारा आया है और बहुती अच्छे गुलाब जमुन बनके तयार होंगे तो आप इसका साइज का भी अंदाजा लगा सकते हैं कि साइज आप खुद देख सकते हैं इतना साइज से कितने ज्यादा डबल साइज के हो जाते ह दाना है कि आपको इसमें सुझी आपको बारिक वाली लिम्मोटिय वाली सुझी नहीं तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है तो थे L यह दूसरी बैच को भी हम इसमें चासनी में डाल दिया आप कलर देखके ब्रेंट संदजा लगा सकते हैं कि कितना जबरदस्त हमारा यह बिल्कुल परफेक्ट सिकाई हुए इनकी गुलाब जामुन की एक दम बिल्कुल सुनेरा कलर आचुका है जो गुलाब जामुन का कलर ह होता है वही तो इस तरीके से देखे हमें सभी को प्राई करके डाल देंगे और सभी को अमने चासनी में इसको डाल दिया है देखे गुलाब जामुन बिल्कुल परफेक्ट बनके तयार हो चुके तो अब इसको आपको रखना है कम से कम 4-5 गंटे के लिए चासनी में रख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारे गुलाब जामुन बने हैं तो फ्रेंट्स आप भी कोई भी प्रेस्टिवल या कोई भी तववार आएगा तब आप इसको जरूर बना के ट्राइग करें जब भी अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन करें तो तब भी आप इसको बना क करें हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अभी तक आपने नहीं किया तो वीडियो को जल्दी सी लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा से अभी तक आपने मारा फेच्ट फेच फोलो नहीं किया तो वहां पे भी जाके फोलो लाइक सेयर करें वहाँ पर आपको ऐसे कमाल की वीडियो देखने के लिए मिलेंगी तो आज के लिए तना ही थैंक यूँ